आप देख रहे हैं स्टीवी लद्दाक आवाज घर घर की तो हाज कमिटी से रिलेटिट कुछ पॉइंट में आपके समझ रखना चाहता हूँ कि इस साल जो जनुरी में हाज कमिटी अफ लदाक हमारा तश्कील में आया लदाक का लिमेंटरिटी का अलग हाज कमिटी उसके फारण बात ही हमारा हज का जो सिलसला प्रोक्सिस जो फॉर् हुआ और साथ ही साथ इस साल एक हरिकार्ट हाज कमिटी उप लदाक के और से आने के खजाजी किराम का इतने सारे नंबर पे हमें आप्लिकेशन्स आया और साथ ही साथ जिदने हमारे फॉर्म आप्लिकेशन आये वो सारा मिनिस्ट्री आप हमारा मिनिटी अफेर से मंजूर हुआ जिसका हमारे बारत सरकार के आदर्णिया प्रैम मिनिस्टिर नरिंदर मोदी जी और अदर्णिया मिनिस्ट्री आफ मैडम जबीन इरानी जी साथी साथ और अजिए बेबल एफटरनल अफ लडाक और मे legitimately हमारे पश्च से तो इसमें जो हमारे डदाक के यू टी अडमेस्टरेशन के आउररबल एल्जी साहब का और हमारे ऍडमेजर्ि साहब का दिल कियामी किए उस्सामें शुक्रियादा करता हैं बिलखुस MP साहब और दोनों इजला के अडमेस्टरेशन जिसमें हमारे ले डिस्टिक के कॉंसल के हमारे सरवरा जिनाब एड़िकेट टाशी यलसन सहाब और उनके पूरी कॉंसल के टीम साथी साथ ले डिस्टिक के हमारे वर्डी डिप्टिक कमिशनर जिनाब के इश्रिकानबाला सहब सूसी और स्पेशली कारगिल डिस्टिक के हमारे कॉंसल के सर जनाव फिरोजामत खान साहब और पूरी कौंसिल के सरवरा और स्पेशली हमारे डिप्टी कमिशनर कारगिरु जनाव सिंतो जूसिक देव साहब का और पूरी डिस्टिक एटमिस्टेशन के टीम का दिल कियामी गहरें से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि हच के प तो आज की इस प्रेस कांफिशन की माद्याम से हमारे कारगिरु कौंसल और डिप्टी कमिशनर का दिल के आमीग गहरें से शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारे कारगिरु डिस्टिक के अंदर से जिने भी हमारे हज़ किये दे जो हमारा यह जो मिशन यहां से ऑपरेट साथ ही साथ हुजाजी किराम के एंद में जो हमारा ओरेंटेशन यो टैनिंड प्रोग्राम जो चला ओव ले में भी हमारे ले अड्मिश्टेशन के बीश रख चला और तुटू में भी चला इन सारे सहुलियत फराहम करके कल जो नौ तारिक को हमारे पहली फिलाइड में इंकलूडिंग खादिम अलफजाज हमारे तो सो पचासी हुजाज किराम सिनेगर इंटरनेशनल एरपोर्ट से जिद्धा शरीत रवाना हुए तो दस तारिक को दूसरी फिलाइड में हमारी एक सो पेंसट एक इंकलूरिंग खादिम अलफजाज सिनेगर इंटरनेशनल एरपोर्ट से रवान की हुआ और तीसरी फिलाइड साथ ही तारिक को हमारे एक जो नौन महरम याने के हमारे वोमेंस जो हुजाज हैं उनका एक खाफिला गया और इसमें बहुत सारी जो सहलियत हमें यूटी जेके से भी हमें बहुत सारी फैसिल टीस प्रोएट हुआ खासकर हम यूटी एड्मेश्टेशन जेनके और स्पेशली हज कमिटी ऑप जमून कश्मीर और उस से भी मैं बलकुल स्पेशली हमारे जो औरिजनल पास्पोर्ट आफिसर साहब है उनका भी तहलील से शुक्रियादा करता हूँ क्योंकि बहुत सारे डिफिकल्स बहुत सारे इशूज खासकर पास्पोर्ट को लेकर हुजाजी किराम के इमेगरेशन के टाइम ने दिया तो इन में बहुत सायोग हज कमेटी और स्पेशली रिजनल पास्पोर्ट आफिसर साहब का रहा और पूरी हज कमेटी अफ लदाख की और से तमाम कदिल क्यामी की हरां से शुक्रियादा करता हूँ साथ ही साल रिलिजिस और्गनिजेशन का चाहले में हमारा उन जुमने मोईनिल ऑ्सलाम हो उन जुमन इमामिया हो और उन जुमने साहिब जमान, साथी साथ, अन्जुमन सोफिया नूरबक्षा, अन्जुमन एहल सुनत वाल जमाद, जितने में हमारे समाजिक और रिलीजिस ऑर्गनिजेशन है, सब की सहयोग से बहुत ही अच्छा इस साल का हज का हमारा जो प्रॉसेस है, वो शुरू होके तमाम हमारे हुज कराम है, उनके लिए भी वैक्सिनेशन बागी सहुलियत का जो हमने फराहम किया, और लास्ट में में कहूं कि खासकर मीडिया का इसमें बहुत आहम रोल रहा की हज से रिलेटिड एवेरनस या जो भी नोटिफिकेशन वर्गरा, जो भी मनज़रां पे हमारे हुजाज कराम पडलीक तक लाने में बहुत ही आहम रोल रहा, इसलिए आज पूरा आप पूरा मीडिया का भी हाज कमीटी अफ लधाख के और से आप सब का तहदिल से शुक्रिया आदा करता हूं, साथ ही साथ लास्ट में फिर से एक बार ऑन्रेबल एजी सहाब, ऑन्रेबल एंपी सहाब ऑन्रेबल सी सी ले, जिनाब तशीग अलसान सहाब, वर्ली डिप्टी कमिशनेट ले, और इसी तरह कारगिल के अंदर जिनाब फिरोज आमत खान सहाब, ऑन्रेबल चीप इजगेटिव कांसलर, और स्पेशली जिनाब डी सी सहाब का, और पूरी एड्मेस्टेशन के पूर यह सर, हाजी जिपे भी हाज भी हाज भी जारे हैं, तुमके वहाज बिकी सर्कार की और से फैसल्टी स्वेटिश प्रवेट करना, हमारे खजाज के किराम को कुछ भी तकलीफ ना हो, जाहे वहाँ पे अकमेडिशन से लेकर, चाहे आपका एयरपोर्ट पे हो, चाहे आपका विजा के मसाइल्स हो, चाहे आपका हैल्थ इसीऊ को लेकर हो, जो भी मसाइल्स हो, इन सब के एसिस्टेंस के लिए, हाज कमेटी ऑफ लगा employer खित्ते लगा पे KGB के KGB में हाजर हैं साथ ही साथ हमारे खुझाच के साथ हमारे । खुझाच हैं हज assistant हैं डॉक्टर हमारे वहां पर भी ट्रेनर्स खादिमल हुजाच उनका में पहले नाम लेना बूल गया उनका भी तहदिल से शुक्रिया भी आदा करता हूँ और साथ ही साथ जिदने भी अब जो भी मसाइल डर्पेश होते हैं उन सब को खाल करने के लिए हज कमिट्री अफ लदाख का ये मेंडेटरी है कि हज हमारे हुजाज कराम का असान हो कबूल हो वो सारा अदाईगी करके वापस अपने वतन पहुंच जाए इन्ही खितमात को ल कर आले अदिनों सोशल मीडिया तर कुछ लोगों की तरफ से ख़चात का इसार किया जाए है जिसमें मालत कुए कि ख़बार्पी मुर्मारत को साथ में रख जिया है और भी मुश्किलाश करी मुश्चाथ चाह तो ये लोगों को कर दी काम लोगों को बलकि लादाख के लो हमारे हंडुस्तानी है शाहिद बाहर से भी कुर्दू में वो कुछ वडियों वहां से बनाया हुआ है वो उसमें जाहर सी बात है उसमें वो बता रहे हैं कि दो लाग रुपे हमने पेसा बरा है ये 2016 की बात है कि एक पुराना वीडियो होकर हमारे पबलिक में रूमर फिला हैं बिलकुल वेल फैसल्टी आपका होटल एकमेडिशन से लेकर आपका ट्रास्पूर्टेशन हर चीज़ बहुत ही अच्छा इंतिजामात जो है हज कमेटी की तरफ से इंतिजाम रखा है लेकिन ये रूमर फिला रहा है इसमें मैं आपको बहले भी आरस किया है कि दो आदेए अवाम सें गुजरिश है हमारे जो खुजाज किराम हर कोई आज वहां से आउनलेन हर कोई बात कर सकते हैं मीडिया भी वहां से बendo पैता कर सकते हैं हमारी एक जो गूरूप बना हुआ हुआ है उसमें हर खुजाज कराम अपना रोज रोज का डिली अपडिट फ्य इसा कुछ भी नहीं, इस साल बहुत ही अच्छा इंतजामा थे बारत सरकार के और से हमारे खुजज़ के रहम की खत्मत में, तो जो हमारे हाज कमिटी आफिस का इनुग्रेशन हो, आज इसमें स्पेशली हमारे उन्डेवल एलजी साहब और हमारे स्प्रीम डिडर के रिप्र और हाज कमिटी के आफिस का इनुग्रेशन में, बहुत ही हमारे जनरर पगलिक को भी होसला हुआ, साथ ही साथ हाज कमिटी के लिए भी बहुत ही एजास की बातवाए कि ऑन्रेवल एलजी साहब और हिसमेंस आगा महदेपुर्द साहब की मुबारे खात्वर से हमारे हाज क एजी ती पी साहब का और स्वाभी साहब कारगिल से जो ट्राफिक मिनेज्मेंट हर छीड में हमें सहोलियात फरह हमकिया हमारे हुझाख जे खिरन की खालमात में आसनी हों तो तो ततमाम इंतजामिया का यूटी एड़्मेस्टेशन मिसे लेकर भी डिष्टिग एड़्मे ग्यारों सहाच कमीटियोफ लड़ाप की और से तहदील से शुकुरिया अदा करता हूँ. बहुत बहुत शुकुरिया.